हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. पीछे हमने सेक्स एजुकेशन की सीरीज़ में बहुत सारे video बनाए हैं, लेकिन कंटिन्यूस लोगों की एक क्वेरीज है कि भाई बहुत जल्दी SPERM डिस्चार्ज हो जाते हैं या बहुत जल्दी लोग मतलब ब्रीफ कर लेते हैं सेक्स को, या टाइम नहीं लगता या एनर्जी नहीं रहती है या इन्वॉल्वमेंट नहीं हो पाता है। बहुत सारे लोगों को हार्डनेस की प्रॉब्लम है। तो आखिर ये समस्या क्या है और इसका रूट कॉज क्या है? मैंने बहुत सारे video सोशल मीडिया पे देखे हैं जिनमें कि बहुत सारी बातें लोगों ने बताई हैं, लेकिन रूट कॉज को कोई समझने की कोशिश नहीं करता है। और वही कारण है कि बहुत सारे लोग बहुत सारी दवाइयाँ लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन रिज़ल्ट ज़ीरो ही होता है और बहुत ज़्यादा बड़े कुछ फ़ायदे नहीं होते। तो हमें यदि ये समझना है कि ऐसा क्यों है और हमें सेक्स के टाइम को बढ़ाना है, यदि हमें SPERM देर से निकले ट्वेंटी थर्टी मिनट्स का ड्यूरेशन चाहिए, तो हमें एक बात समझनी होगी कि ये बेसिक बुनियादी समस्या आती क्यों है और इसका रूट कॉज क्या है। जब हम इसके रूट कॉज को समझ पाएंगे तो फिर इसका सॉल्यूशन भी आसान होगा और फिर आपका टाइम ड्यूरेशन बढ़ सकता है और ये प्रॉब्लम बेसिक रूप से, बुनियादी रूप से, जड़ से बिल्कुल ठीक हो सकती है। तो देखा जाए तो कॉमनली फाइव पॉइंट्स पे मैं इसको डिस्कस करूँगा। पहला पॉइंट है कि हम एक मैस्टरबेशन की हमें हैबिट होती है और वो हैबिट, जिस तरह की हैबिट हमें पड़ जाती है, वो हैबिट हमारे सेक्स के दौरान भी हमारा पीछा करता करती रहती है। वो हैबिट का ना चेंज होना, हैबिट का ना छुटना और जिस तरीके से फ्रैक्शन में बहुत जल्दी पॉर्न देख के या कुछ और दूसरी चीज़ों की सपोर्ट लेके हम अपने को डिस्चार्ज करते हैं, वही चीज़ें आगे बढ़ती रहती हैं। पहला रीज़न। दूसरा रीज़न होता है कि हमारी एक साइकोलॉजिकल यानी कि मानसिक रूप से, यानी मनोवैज्ञानिक भावनात्मक रूप से हम कहीं ना कहीं ट्रैप हो गए होते हैं, डिप्रेशन में होते हैं, एंजाइटी होती है और वो एक जल्दी, एक हड़बड़ाहट, एक फ्रैक्शन में उस चीज़ को करना कहीं ना कहीं हमारे ब्रेन ने इमोशनली हमने एक्सेप्ट कर लिया होता है और वो एक ऐसी हैबिट बन जाती है तो उसको बदलना मुश्किल हो जाता है। उसके बाद आता है कि किसी को एंजाइटी हो सकती है, परफॉर्मेंस एंजाइटी हो सकती है या फियर हो सकता है, एक प्रेशर हो सकता है परफॉर्मेंस का टाइम का, वो भी इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। उसके बाद आता है आपका physical वीकनेस या फिर हार्मोनल वीकनेस या फिर आपका जो अटैचमेंट है, जो इन्वॉल्वमेंट है पार्टनर के साथ, उसका पुअर होना। तो ये फाइव रीज़न है जो कि कॉमनली आपकी प्रॉब्लम्स को बद से बदतर कर रहे हैं और आपकी समस्या को बहुत बड़ा बना देते हैं। तो अब एक एक करके हम पॉइंट्स लेंगे और इसके सॉल्यूशन पे भी हम बात करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि जो मैस्टरबेशन आपने किया, जिस तरीके से मैस्टरबेट आपने किया, उस हैबिट को, उस आदत को आपको बदलना होगा। जनरली कोई भी इंसान जब मैस्टरबेशन स्टार्ट करता है तो वो बहुत फ्रैक्शन में करता है, बहुत जल्दी करता है, वो पॉर्न देख के या फिर वो सोच में या फियर में या डर में या गिल्ट में, इस तरह की चीज़ें उसके साथ चलती रहती हैं। क्योंकि व्हेन जब भी जो भी इंसान मैस्टरबेशन स्टार्ट करता है वो उसको गिल्ट मानता है, वो उसको अपराध मानता है, वो उसको एक चोरी की तरह लेता है और कहीं ना कहीं ये गिल्ट फैक्टर उसके ब्रेन में कहीं ना कहीं एनजाइटी और डिप्रेशन डेवलप करता है। तो मैस्टरबेशन की जो आदत है उसी आदत को आपने कैरी फॉरवर्ड कर लिया है। उसका कारण है कि आपको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो गया है या फिर आपको एनजाइटी है या इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, क्योंकि आपने एक पैसिव सेक्स की जो हैबिट थी उसी को एक्टिव सेक्स मान लिया है और उसी को सब कुछ मान लिया है और उसी तरीके से आप परफॉर्म करते हैं। अब वापस जाना होगा हमें इमेजिनेटरी, यानी हमें पहले अपने ब्रेन में एक मैपिंग करनी होगी, ब्रेन में एक व्यवस्था बनानी होगी और 20 और 30 मिनट का सोचना होगा, फोर प्ले के बारे में सोचना होगा और आ, जो वेजाइनल सेक्स है उसके बारे में आपको नहीं सोचना है, आपको केवल फोर प्ले के बारे में सोचना है। If you think about only the foreplay about the 20 और 30 मिनट्स, तो आप देखेंगे कि जब आप एक्टिवली सेक्स परफॉर्म करेंगे तो वो टाइम ड्यूरेशन बढ़ गया है और आपका टाइम 20 से 30 मिनट भी हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि आप दिमागी रूप से किस तरीके से चीज़ों को देखते हैं। अब मैं दूसरे लेवल पे आता हूँ। जिस तरीके से हम चीज़ों को देखते हैं, जिस तरीके से हम चीज़ों को समझते हैं और जो जिस तरह की हम आदत बना लेते हैं, देखा ये जाता है कि सेक्स और रिलेशनशिप के दौरान भी वही आदत हमारा पीछा करती है और वो मैस्टरबेशन की जो आदत होती है वही हमारी दुश्मन बन जाती है और उस आदत के कारण ही हम ना तो कनेक्ट कर पाते हैं, ना टाइम दे पाते हैं, ना फोर प्ले में इन्वॉल्व हो पाते हैं और ना ही वो एक अटैचमेंट और प्यार को हम डेवलप कर पाते हैं। तो ये एक बेसिक बाधा है रिलेशनशिप के दौरान। दूसरी बात आती है कि इमोशनली या साइकोलॉजिकली हम बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा फियर में हैं, बहुत ज़्यादा हम डर में हैं, तो इन सबसे आपको आगे आना होगा। देखो 99% लोग दुनिया भर में नॉर्मल होते हैं, ना ही तो उनको ईडी होता है, ना ही उनको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन होता है और ना ही उनको और कोई प्रॉब्लम होती है। But most of the cases में देखा गया है कि लोगों को anxiety, fear, guilt, performance pressure, ये चीज़ों को बद से बदतर बना देते हैं और लोग हेयर एंड देयर डॉक्टर के पास धक्के खाते हैं, दवाई लेते हैं। लेकिन बुनियादी जो समस्या है, जो हमारी आदत में जो प्रॉब्लम है, जो हमें डिप्रेशन है, जो हमें एनजाइटी है, जो हमारे अंदर गिल्ट भावना है, जो हमारे अंदर फियर है, जो हमारे रिलेशनशिप की डिस्टेंस है, हम उसको फिल करने की कोशिश नहीं करते, हम फोर प्ले को प्रॉपर करने की कोशिश नहीं करते। यही टोटल इसका रिजल्ट होता है कि आप ईडी या पीएमई या दूसरी सेक्सुअल डिसफंक्शन या सेक्सुअल वीकनेस में फंस जाते हैं और आप कहीं ना कहीं मिसगाइड होना शुरू कर देते हैं।
नेक्स्ट लेवल पे आता है कि एंजाइटी आपको हो सकती है, परफॉर्मेंस प्रेशर आपको हो सकता है और आपको फियर हो सकता है। तो इन तीनों से आपको बाहर निकलना है। इन तीनों से बाहर निकलने का मतलब है कि you have to be involve with your partner. आप अपने पार्टनर के साथ इन्वॉल्व होइए, बात करिए, फोर प्ले को एक्सटेंड करिए, टाइम गुजारिए एंड आप जैसे जैसे कनेक्शन को डेवलप करेंगे, रिलेशनशिप को डेवलप करेंगे, अपने कम्युनिकेशन को बेटर करेंगे, अपनी अंडरस्टैंडिंग को बेटर करेंगे, तो फिर उसका लास्ट प्रोडक्ट होगा सेक्सुअल टाइम और वो टाइम ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। उसके बाद आता है कि यदि किसी को physical वीकनेस है या हार्मोनल के इशू है या कोई क्लिनिकल medical इशू है तो उसको फिर डॉक्टर देखेंगे, यानी उसको फिर मेडिकली देखा जाएगा। बट 99% केसेस में ऐसा कुछ होता नहीं है। आप रेगुलर एक्सरसाइज करिए, अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन लीजिए, पूरी नींद लीजिए और एक पॉजिटिव एंगेजमेंट के साथ इस चीज़ को डील करिए, तो आप देखेंगे कि विदाउट medicine ये आपकी प्रॉब्लम ठीक हो गई है। लेकिन first you have to sit, think over it, पूरा video देखो और समझो और एक एक पॉइंट पे विचार करो कि आपके साथ कहाँ क्या गड़बड़ है, तब तक आपको सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। देखो, दुनिया में बहुत सारे video हो सकते हैं, बहुत सारी दवाइयाँ हो सकती हैं, लेकिन आपका शरीर है, प्रॉब्लम आपके शरीर के अंदर है, आपको खुद समझना है कि आपको क्या प्रॉब्लम है और जब आप प्रॉब्लम को समझेंगे तो उसका सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। लेकिन यदि आपने प्रॉब्लम को नहीं समझा तो आपको सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। एक्स वाई जेड ट्रीटमेंट से और एक्स वाई जेड सॉल्यूशन से जो आप सोशल मीडिया पर देख रहे हो, उससे आपकी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेटेड होगी और समस्या और ज़्यादा भयानक होगी। लेकिन फिर भी यदि किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई इंसान हमसे कंसल्टेशन चाहता है, COUNSELING चाहता है या ट्रीटमेंट चाहता है, तो वो हमें व्हाट्सएप से मैसेज करके APPOINTMENT ले सकता है। Thank you very much and take care yourself.